नमस्कार, मैं हूँ राखी जैन। ये सब बातें पुरानी हो चुकी हैं कि कोरोना वायरस कहाँ से आया, कैसे फैला और इससे कैसे बच सकते हैं। ये बातें सब लोग जानते हैं। अब लोगों के जहन में सबसे बड़ा सवाल यही है कि आखिर कोरोना से दुनिया को मुक्ति कब मिलेगी, लॉकडाउन पूरी तरह खत्म कब होगा, हम पहले जैसी जिंदगी फिर से कब जी पाएंगे। इन्हीं सवालों के बीच में सिंगापुर से एक उम्मीदों वाली खबर आई है। Singapore University of Technology and Design के शोधकर्ताओं ने artificial intelligence driven data analysis के जरिए बताया कि दुनिया से कोरोना वायरस कब तक खत्म होगा। अध्ययन के मुताबिक दुनिया के सभी देशों से कोरोना का अंत 9 दिसंबर 2020 तक हो जाएगा। शोधकर्ताओं ने ये आकलन दुनिया भर में रोजाना कोरोना के आने वाले नए केस, मौतों और ठीक होने वाले मरीजों के आंकड़ों के तुलनात्मक अध्ययन के आधार पर किया है। इसके मुताबिक दुनिया से कोरोना के 97% केस 30 मई तक, 99% केस 17 जून तक और 100% मामले 9 दिसंबर 2020 तक खत्म हो जाएंगे। वहीं भारत की बात करें तो आ, ये आंकड़े 97% केस 22 मई तक और 99% केस 1 जून और 100% मामले 26 जुलाई 2020 तक समाप्त हो जाएंगे। अगर बात अमेरिका की करें तो यहां पर कोरोना के 97% केस 12 मई, 99% केस 24 मई और 100% केस 27 अगस्त 2020 तक खत्म होने का अनुमान है। हालांकि शोधकर्ताओं ने स्पष्ट किया है कि उनके अनुमान की समय सीमा में थोड़ा बहुत परिवर्तन संभव है, क्योंकि अनुमान के मुताबिक चीन में कोरोना खत्म होने का समय 9 अप्रैल 2020 बताया गया था। इसी दिन चीन ने वुहान में लॉकडाउन को खोला था। हालांकि चीन में अभी भी कुछ मामले आ रहे हैं, लेकिन इनकी संख्या ज्यादा नहीं है। तो कुल मिलाकर ये स्टडी हमारे लिए एक आशा की किरण की तरह है। चलिए अब स्टूडियो में स्वागत करते हैं चैनल हेड अनिल लोढ़ा जी का। अनिल जी, स्वागत है आपका। कोरोना वायरस का इलाज खोजने के लिए दुनिया भर में ट्रायल हो रहे हैं। हाल ही में ब्रिटेन में दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन ट्रायल हुआ। अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस में भी वैज्ञानिक दिन रात इसी दिशा में लगे हैं। भारत भी पीछे नहीं है। यहाँ प्लाज्मा थेरेपी से लेकर लेप्रोसी और सेप्सिस का टीका आजमाने की तैयारी भी चल रही है। उम्मीद है कि जल्द ही कामयाबी मिलेगी और मानव जाति के सबसे बड़े दुश्मन कोरोना को एक दिन हार का मुंह देखना पड़ेगा। आप क्या कहेंगे?
एक अदृश्य ताकत दिखता नहीं है वायरस, इतना खतरनाक नहीं दिखने वाला वायरस, कोई दुश्मन हो तो तलवार से सर कलम कर दें, पर ये तो ऐसा दुश्मन है दिखता ही नहीं है, उसकी कोई दवा नहीं, कोई वैक्सीन नहीं।
और मात्र छूने से फैल जाता है। मुंह से जो आप बोलते हैं और थूक से, ड्रॉपलेट से निकलता है और आपसे संपर्क पड़ गया तो आपको हो सकता है। हाथ मिलाने से हो सकता है, गले मिलने से हो सकता है। आपने जिस कार का दरवाज़ा खोला उस कार का दरवाज़ा पहले किसी कोरोना पॉजिटिव ने खोल लिया तो आपको हो सकता है।
जी।
ये सब बातें हम लोग सब जान चुके हैं, कुछ नई बात नहीं है।
बिल्कुल।
जब मरने वालों की संख्या लाखों में होने लगी है, पूरी दुनिया इस महामारी से अचंभित भी है, भयाक्रांत भी है और ठगी सी है कि ये कैसे जाएगी महामारी।
बिल्कुल।
इस वायरस की कोई दवा नहीं थी। भारत में सबसे पहले हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन आजमाई गई।
जी।
दरअसल वो वायरस की दवा नहीं थी, वायरस के संक्रमण के बाद जो शरीर में उपद्रव होते हैं उन उपद्रवों का शमन करने वाली दवा थी, जो दूसरी बीमारियों, मलेरिया और दूसरी जगह दी जाती है।
जी। जी।
क्योंकि निमोनिया में या मलेरिया में जो चीज़ होती है फेफड़ों में, वैसे ही इफेक्ट आ रहे थे फेफड़ों में, तो वो दी गई दवा और <laughs> फेफड़े को उससे बाहर निकलने में उस दवा ने मदद की।
जी।
तो एक तरह से <clears throat> ये स्टडी होने लगी कि क्या ये दवा कोरोना वायरस के असर को ख़त्म कर सकती है। कोरोना वायरस को मार नहीं सकती वो दवा, उसको ख़त्म, कोरोना वायरस को ख़त्म नहीं कर रही, उसके संक्रमण से शरीर में जो इफेक्ट आते हैं जिनकी वजह से जान जाती है या आदमी बीमार दिखने लगता है, उन संक्रमण के प्रभावों को वो न्यूट्रलाइज करने का काम करती है।
जी।
इसलिए अमेरिका ने भी मांगी भारत से दवा, भारत ने भी पहले प्रतिबंध लगाया, बाद में दी। दुनिया में अभी इस पर कोई एक राय नहीं हो पाई है कि इस दवा से कोरोना वायरस पीड़ित लोगों का इलाज हो सकता है, पर फिर भी Jaipur में किया गया, Bhilwara में किया गया और कोरोना पर विजय जिस तरह Bhilwara में प्राप्त की गई वो पूरी दुनिया के सामने एक उदाहरण है।
जी।
इसलिए हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन को वन ऑफ दी ट्रीटमेंट माना जा रहा है कि वो बॉडी पर आए हुए नेगेटिव इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करके शरीर को स्वस्थ होने में मदद करती है।
जी।
और कोरोना तो संक्रमण फैला चुका होता है, उस संक्रमण के बाद में कोरोना कोई और वजूद नहीं होता, इसलिए उस संक्रमण को न्यूट्रलाइज करने का काम करती है। अब <clears throat> इसके लिए वैक्सीन बनाने के लिए बहुत देश चिंतित हैं।
जी।
चीन ने वैक्सीन बनाया है और वैक्सीन बना के वैक्सीन ने दवा बनाई जो भी है, बंदरों पर उसकी ट्रायल की है और सात आठ बंदरों पर ट्रायल की, उसमें कहते हैं कि सात दिन बाद रिजल्ट अच्छे लगे और वो कोरोना पॉजिटिव नेगेटिव हो गए या पॉजिटिव नहीं हो पाए, जो भी उनकी स्टडी है, वो चीन तो ओपन देश नहीं है, बंद देश है, उसकी बातें ज़्यादा बाहर नहीं आती।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म।
इतना सा पता चला है कि बंदरों पर ट्रायल की गई और वो सफल हुई है। कोई भी मनुष्य की दवा बनती है तो बंदरों पर सामान्यतः ट्रायल की जाती है, क्योंकि बंदरों को हमारा पूर्वज माना जाता है, तो पहले उन पर ट्रायल हुई है। चीन ने अभी उसको ओपन नहीं किया।
अमेरिका में, फ्रांस में, इंग्लैंड में, खासतौर पर ग्रेट ब्रिटेन इंग्लैंड है, वहाँ पर मनुष्य पे इसके ट्रायल के समाचार मिले हैं। भारत में भी इस दिशा में काम चल रहा है, लेकिन अभी भी किसी ने ये उद्घोषणा नहीं की है कि हमने वैक्सीन बना लिया में भी इस दिशा में काम चल रहा है और हमने जो वैक्सीन बनाया है वो वैक्सीन कारगर है कोरोना से बचाव करने में। ये घोषणा अभी तक जब हम आज बात कर रहे हैं तब तक नहीं हुई है और कोई भी ऐसी घोषणा तब तक नहीं होगी जब तक डब्ल्यू एच ओ और सारे संस्थान, वैज्ञानिक संस्थान इसको वेरीफाई नहीं कर देंगे। ये लाखों करोड़ों लोगों की ज़िंदगी का सवाल है, इसलिए एकदम से कोई ऐसी घोषणा की भी नहीं जा सकती। इसलिए कोई भी वैक्सीन बनेगा, दवा बनेगी, उसके कई कई बार परीक्षण होंगे, विभिन्न देश काल परिस्थितियों में परीक्षण होंगे और उनके बाद जब सफलता का कोई एक रेट आएगा 90 परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट, तब जाके घोषणा की जाएगी ये दवा, ये वैक्सीन कारगर हो सकता है।
अनिल जी, लेकिन एक चीज़ मैं इसमें कहूँगी, हम बार बार ये बात कह रहे हैं कोई हमारे पास इसकी दवा नहीं है, वैक्सीन नहीं है, हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, लेकिन फिर भी रिकवरी रेट अपने इंडिया में तो बहुत अच्छा है।
<clears throat> जी, जैसा कि सारे देश के डॉक्टर्स, बड़े बड़े विशेषज्ञों को हमने सुना है अलग अलग चैनलों पर, व्यक्तिगत बातचीत में भी बहुत बड़े बड़े डॉक्टर ये कहते हैं कि 100 में से 80 लोगों को तो कोरोना पर विजय स्वतः ही प्राप्त हो जाती है।
जी। अच्छा।
बॉडी का इम्यून सिस्टम, अगर 100 लोगों को संक्रमण हुआ है, कोरोना गया है उनके शरीर में, फेफड़े में, 80 लोगों का शरीर विजय प्राप्त स्वतः कर लेता है।
हम्म। अच्छा।
वो जवान लोग होते हैं, मजबूत शरीर के लोग होते हैं, उनको डायबिटीज़ नहीं होती, हार्ट की बीमारी नहीं होती। उनका शरीर, हम जैसा सब जानते हैं कि कोई भी बीमारी होती है, हमारा शरीर उससे जंग लड़ता है।
जी।
वाइट ब्लड सेल्स होती है, प्लाज्मा होता है शरीर के अंदर, वो उससे जंग लड़ता है और जंग लड़के जीत जाता है तो बीमारी का इफेक्ट नहीं आता।
जी।
और जो बुखार है जिसको कहते हैं, बुखार अपने आप में कोई बीमारी नहीं होती, कोई बीमारी होती है उसकी वजह से बुखार होता है, वो इसलिए होती है कि शरीर उस बीमारी से लड़ रहा होता है।
जी।
तो हमारा शरीर उस संक्रमण से लड़ करके उस पर विजय प्राप्त कर लेता है अस्सी परसेंट लोगों का, इसलिए वो अस्पताल जाने की जरूरत नहीं पड़ती।
जी।
बीस परसेंट लोग अस्पताल जाते हैं, उसमें माना गया कि बीस में से पंद्रह लोग ऐसे होते हैं जिनको समय पर ऑक्सीजन मिले, पूरी ऑक्सीजन मिले और ट्रीटमेंट मिले और मेडिकल देखरेख में अगर हो हों तो उनको अगर ऐसा स्टिमुलेशन हो कि उनका शरीर रोग से लड़ सकने के लिए काबिल रहे तो वो जीत जाते हैं उस पर।
जी।
पाँच परसेंट लोगों की जान को खतरा होता है जिनको वेंटिलेटर की जरूरत पड़ती है। उनमें कुछ बूढ़े ज़्यादा होते हैं, कुछ
या मल्टीपल उनमें डिजीज पहले से बहुत ज़्यादा होती हैं दोनों जो।
डिजीज होती है, हार्ट की डिजीज होती है, उनको बीपी होता है,
जी।
शुगर की बीमारी होती है, फेफड़े कमज़ोर हो चुके होते हैं, वो कैंसर के मरीज होते हैं, कुछ कैंसर के मरीज भी मरे हैं इसमें, और बहुत सारे सिगरेट तंबाकू खाने वाले लोग भी मरे हैं।
जी बिल्कुल। लंग्स जिनके वीक हो चुके होते हैं, लंग्स लड़ नहीं सकते उस बीमारी से।
हाँ, जिनके लंग्स हाँ, लड़ नहीं सकते लंग्स, शरीर लड़ने लायक जिन्होंने खुद ने नहीं रखा रोग से, उनका शरीर परास्त हो जाता है, वो दुनिया से अलविदा कह के चल देते हैं।
जी। जी।
इसलिए जो 80 परसेंट नहीं जा रहे, 15 परसेंट जाके ठीक होके आ रहे, वो उनका शरीर रोग से लड़ पा रहा है, दवा नहीं है पर शरीर रोग से लड़ पा रहा है।
जी।
और कंजीनियल एटमॉस्फेयर होता है, वो औरों को फैला नहीं सकते, आइसोलेशन में रखे जाते हैं।
जी।
और एक आत्मबल भी होता है मनुष्य के अंदर लड़ाई से जीत, लड़ाई जीतने के लिए, वो आत्मबल भी जीताता है।
जी।
तो इसलिए पिचानवे प्रतिशत लोग या तो उनमें सिम्टम होते नहीं है, होते हैं तो ठीक हो जाते हैं। पाँच फीसदी लोगों के ज़िंदगी का खतरा होता है। और दुनिया में जो मोर्टेलिटी रेट है आप देख रहे होंगे, अमेरिका में कुछ ज़्यादा है, इटली में ज़्यादा है, लेकिन वो अल्टीमेटली आप किसी दिन देखेंगे तो वो पाँच परसेंट दस परसेंट के बीच में होगी।
जी।
कोई महामारी दुनिया में आई है, पाँच छः परसेंट लोगों की जान लेकर गई है वो, इफेक्टेड लोगों की, तो ये उसके आसपास ही रहेगी।
जी। जी। ये जी।
भारत में इसलिए कि भारत में एक तो योग बहुत करते हैं लोग, भारत में मधुमेह है लोगों में काफ़ी, लेकिन जिस तरह लॉकडाउन हुआ और आइसोलेशन में लोग रखे गए, खुद घर में कैद होके रह गए, तो उस तरह फैली नहीं। और कुछ लोग योग करते हैं, कुछ च्यवनप्राश खाते हैं, विटामिन सी लेते हैं, कई कई सारी बातें हैं, हमारा भोजन अलग तरह का है, तो इसलिए भारतीयों में मेहनत कश बहुत लोग हैं, मजदूर हैं, किसान हैं, खेतीहर मजदूर हैं, उनके शरीर रोग से लड़ने में सक्षम होते हैं, तो वो उस पर विजय पा लेते हैं।
जी।
इसलिए हमारे यहाँ पर रिकवरी भी अच्छी है और मोर्टेलिटी रेट कम है।
जी। चलिए अनिल जी, कोरोना को लेके हम आपसे और आगे बातें जानेंगे। फिलहाल लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद जल्द वापस आते हैं और बात करेंगे प्लाज्मा थेरेपी की, लेप्रोसी को लेकर और ऐसे कोरोना के लक्षण जो दिखते ही नहीं। के बाद आपका स्वागत है। कोरोना पर विजय पाने के लिए हर प्रयास पूरी दुनिया में इस समय किया जा रहा है, इसी पे हम इस समय चर्चा कर रहे हैं। अनिल जी, आ, हमने अभी बात की वैक्सीन को लेके कि दुनिया में किस तरह वैक्सीन को लेके काम हो रहा है। अब मैं आपसे पूछना चाहूंगी, प्लाज्मा थेरेपी और लेप्रोसी के टीके को लेकर भी भारत में कई सारे प्रयास किए जा रहे हैं, इस पे आप क्या कहेंगे?
प्लाज्मा थेरेपी तो दिल्ली में, लखनऊ में प्रयोग हो चुके हैं, Jaipur में अनुमति मांगी गई है, इंदौर में अनुमति मांगी गई है, किया जाएगा प्रयोग।
जी। जी।
एक सिंपल सी बात है, हर मनुष्य का शरीर रोग से लड़ने के लिए सक्षम होता है अगर वो स्वस्थ शरीर है। जिन लोगों ने कोरोना वायरस से संक्रमित होने के बाद उस पर विजय प्राप्त की है, उनके खून में एंटीबॉडीज डेवलप हो जाती हैं जो उस रोग से लड़के जीत चुकी होती है, ठीक है ना।
जी।
तो एक व्यक्ति के पास वो शस्त्र है जिसने हरा दिया कोरोना को, तो उसके उस शस्त्र का एक अंश निकाल लेते हैं शरीर में से, खून निकाल लेते हैं।
हम्म।
खून को सेपरेट किया जाता है, white blood cells red blood cells अलग अलग होते हैं, तो उसका प्लाज्मा निकाला जाता है। लाल खून जो होता है वापस डाल दिया जाता है शरीर में, जिससे लिया उसके शरीर में डाल देते हैं।
जी जी।
और जो प्लाज्मा निकला है वो प्लाज्मा ही वो चीज़ है जो उसने उस लड़के जिताया उस रोग को, उस रोग से व्यक्ति को, कोरोना वायरस से।
जी जी जी। हम्म।
वो प्लाज्मा दूसरे व्यक्ति के संक्रमित व्यक्ति के शरीर में डालते हैं ताकि उसका शरीर भी रोग से लड़ने की क्षमता पैदा करे, रोग से लड़े, हाँ, और वो प्लाज्मा लड़के उसके शरीर को भी स्टिमुलेट करे, उसके शरीर के रक्त को तैयार करे लड़ने के लिए प्लाज्मा, और प्लाज्मा जो बनता है उसके शरीर में वो भी साथ मिलके उससे लड़ाई लड़े, तो वो रोग से वो जो एंटीबॉडीज डेवलप हो जाती हैं वो उसमें जाएंगी, तो उसका शरीर भी वैसा बिहेव करने लग जाएगा।
इम्यून सिस्टम को डेवलप करता होगा वो, है ना? जी। जी।
ये होप अगेंस्ट होप है। <clears throat> और इसमें क्या है, सबसे पहले तो जो ठीक हो गया उसका सहमत होना जरूरी है कि मैं अपना खून देने को तैयार हूँ।
जी।
खून में से प्लाज्मा निकाला जाएगा तो खून की मैचिंग होती है, जिसको दोगे और जिसने दिया दोनों का खून मैच किया जाता है। मैचिंग में कोई रिएक्शन नहीं आए तो ही प्लाज्मा दिया जा सकता है, जो मैं जानता हूँ।
हम्म। जी।
फिर मैं इतना जानता हूँ कि जिसका प्लाज्मा लिया गया उसको कोई और बीमारी नहीं होनी चाहिए, और संक्रमण नहीं होना चाहिए, टीबी नहीं होनी चाहिए, कोई और ऐसा रोग नहीं होना चाहिए जिसकी वजह से वो रोग दूसरे व्यक्ति में चला जाए, एचआईवी नहीं हो, ठीक है ना।
जी। जी।
इसका सबका चेकअप क्या करना जरूरी होता है, उसके बाद ही उसका प्लाज्मा आप ले सकते हो।
जी।
फिर जिसके व्यक्ति के शरीर में डालते हो उसका शरीर जब लड़ने लगता है रोग से, वहाँ एंटीबॉडीज डेवलप होती है, तो वो भी उसी तरह पहले वाले व्यक्ति की तरह कोरोना पर विजय प्राप्त कर लेता है, ऐसा माना जा रहा है। तो इसलिए प्लाज्मा दिया गया, प्लाज्मा से कुछ लोग ठीक हुए, स्वस्थ हुए व्यक्ति का प्लाज्मा दूसरे अस्वस्थ व्यक्ति को देकर उसके शरीर को लड़ने के लायक बनाया गया रोग से, संक्रमण से, और वो लड़के जीत करके आया, तो माना गया कि ये प्लाज्मा थेरेपी सक्सेसफुल है।
जी।
जी
अनिल जी, अभी आपने कहा ये अदृश्य दुश्मन है कोरोना, लेकिन फिर भी थोड़ा सा पता चल जाता था किसी को बुखार है, खांसी है, इससे बच के रहें, लेकिन अब तो इसके लक्षण भी नहीं है, फिर भी लोग कोरोना पॉजिटिव हैं।
हाँ, बहुत सारे लोग ऐसे निकल के आए जिनका कोई लक्षण नहीं दिख रहा।
जी।
<clears throat> वो इसलिए कि कोरोना का संक्रमण तो हो गया उनको, पर उनकी बॉडी कोरोना के संक्रमण से हर्ट नहीं हो रही, परास्त नहीं हो रही, इसलिए उनको खांसी नहीं हो रही, गला रुंध नहीं रहा, फेफड़े उनकी जो काम करने की क्षमता है वो कमजोर नहीं हो रही, तो वो पॉजिटिव तो है, वो कोरोना का संक्रमण है, पर स्टिल उनका शरीर लड़ रहा है, मैं ऐसा समझता हूँ, बिल्कुल आम आदमी भाषा में बात कर रहा हूँ मैं।
हम्म। जी। जी।
तो इसलिए बहुत सारे लोग कोरोना पॉजिटिव होते हुए भी बिना लक्षण के दिखाई देंगे, उनको खांसी नहीं होगी, उनको उनका फेफड़े काम कर रहे होंगे प्रॉपर, सब कुछ होगा, लेकिन किसी दिन उनका शरीर लड़ते लड़ते परास्त हो जाएगा तो कोरोना उनको दबोच लेगा। तो ऐसे ढेर सारे लोग मिले हैं जिनमें कोई लक्षण नहीं थे पर वो कोरोना पॉजिटिव मिले। बहुत खतरनाक बात है। आप घूम रहे हो, लोगों से मिल रहे हो, आपको पता नहीं कि आप कोरोना को कैरियर बने हुए हो, करियर बने हुए हो, उसको कैरी कर रहे हो, उसको पहुंचा रहे हो लोगों को, और आपको नहीं संक्रमित कर पा रहा वो तो आपके जरिए दूसरे को पहुंच रहा है संक्रमण।
जी।
आप हेल्पलेस हो, आप अज्ञानी हो, आप जानते नहीं हो इस बात को। तो इसलिए, और फिर बाद में पता चलता तो बड़ा अपराध बोध होता है कि देखिए आदमी घूम लिया, किस किस से मिल लिया, क्यों चला गया, बेवकूफ़ था, लोग तरह तरह की बातें लांछित करते हैं, लेकिन उसको पता ही नहीं था बेचारे क्या करता आदमी।
जी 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 जी। बिल्कुल। बिल्कुल। ये कोई ऐसे तो चीज़ है नहीं कोई जान के कोई करता है, अब वो अप, अपने को पता ही नहीं कि हमारे अंदर कोई लक्षण है या कोई बीमारी है, पता होने के बाद कोई करे तो फिर भी ब्लेम किया जा सकता है।
हाँ, नहीं, कोई नहीं जी। कोई लोग होते हैं वाचाल किस्म के होते हैं, निकल आते हैं सड़कों पे, वो अलग बात है।
जी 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 जी
अदरवाइज सामान्यतः कोई हर आदमी जानता है कि मैं हो गया इन्फेक्टेड तो मैं अकेला रहूं, दूसरी जिंदगी में खतरा ना बनूं।
जी बिल्कुल, तभी हमारा भारत अभी तक इतना सेफ है।
जी।
अनिल जी, दुनिया के कई देशों में लॉकडाउन थोड़ा थोड़ा खुलने लगा है, भारत को कब मुक्ति मिलेगी लॉकडाउन से, क्या लगता है आपको?
धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा खोला है, लेकिन अब ये कब का किताबों की दुकान खुल रही है, मोबाइल रिचार्ज करने की दुकान खुल रही है, लेकिन नाई की दुकान नहीं खुल रही, धोबी की दुकान नहीं खुल रही, क्योंकि उनसे कोरोना फैल सकता है, संक्रमण के चांसेस हैं।
जी। फैल सकता है, जी।
<clears throat> बसें नहीं चल रही, रेल नहीं चल रही, हवाई जहाज नहीं चल रहे।
जी जी जी।
तो सामान्य स्थिति आने में मेरे हिसाब से दो महीने लगेंगे अभी भारत में, अगर ये कोरोना का प्रकोप कम होता है तो।
जी।
पर मुझे ऐसा लगता है कि एक बार जो ग्रीन एरिया है, जहां बिल्कुल अभी मैं देख रहा था कि स्वास्थ्य मंत्री बता रहे थे कि उनचालीस जिलों में दो हफ्ते से कोरोना का कोई मरीज नहीं मिला, इक्कीस जिलों में तीन हफ्ते से नहीं मिला, ऐसे बता रहे थे अलग अलग, इतने जिलों में चार हफ्ते से कोई नहीं मिला, इतने जिलों में चौदह दिन से कोई नहीं मिला।
जी। हम्म
धीरे धीरे ग्रोन ग्रीन एरिया जो है उनको कार्टन किया जाएगा, उनको एक तरह से चारों तरह से बांध दिया जाएगा कि वहां कोई अंदर नहीं घुस सके, रेड एरिया का या ऑरेंज एरिया का आदमी, और ग्रीन एरिया को इंटरनल आज़ादी दी जाएगी घूमने फिरने की, काम करने की, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म। जी।
और <clears throat> हैं सीमाएं नहीं खोली जाएंगी, बसें, रेल, हवाई जहाज चलने में अभी काफ़ी समय है, क्योंकि उसमें से आप ये नहीं सुनिश्चित नहीं कर सकते दिल्ली से बम्बई रेल जाएगी तो बीच में Jaipur होके नहीं जाएगी, ऐसा नहीं कर सकते ना, और Jaipur में कोई बैठ गया संक्रमित तो <clears throat> इसलिए <clears throat> ये नहीं कर सकते हम, आवागमन हो ये नहीं कर सकते, लेकिन इंटरनल आज़ादी दे सकते हैं ग्रीन एरियाज को, और कुछ चीज़ों को खोल सकते हैं ऑरेंज एरिया में जहाँ पंद्रह दिन से आदमी नहीं मिला कोई संक्रमित, विन ओवर कर लिया संक्रमण को किसी क्षेत्र ने, तो वहाँ इंटरनली बाजार खोल दिए या एक दुकान छोड़ के एक दुकान खोल दी, कोई सिस्टम बनाएंगे, क्योंकि इकोनॉमी ऐसे पैरालाइज हो जाएगी, लंबे समय तक हम नहीं चल पाएंगे।
सीमाएं तो नहीं खोली जाएंगी ना? सीमाएं तो अभी जी। जी। बिल्कुल। जी।
सरकार की एक सीमा है, उसके खजाने खाली, टैक्स आ नहीं रहा क्योंकि बिजनेस नहीं चल रहा। पहली बार सरकार को पता चला होगा बिजनेसमैन, उद्योगपति जो कुछ करके देते हैं, कमा के देते हैं, उसकी क्या अहमियत है।
बिल्कुल।
और समाज सेवकों ने जितना खाना खिलाना था खिला दिया, कुछ दिन और खिला देंगे, पर ये संभव नहीं है कि इसे अनंत काल तक या लंबे समय तक चलाया जा सके। इसलिए हाथ को काम, पेट को रोटी और दिमाग को भी कसरत करने के लिए कोई विषय चाहिए, वरना खाली दिमाग शैतान का घर होता है। और अगर हम टाइमली उद्योग धंधे वापस शुरू नहीं कर पाए, इकोनॉमी के पहिए नहीं चला पाए, तो देश की स्थिति बहुत ख़राब हो जाएगी और कोरोना ने जितना ख़राब किया उससे ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, मैं ये कहना चाहता हूँ।
जी।
क्योंकि अभी हम अंदाज़ नहीं लगा सकते, घर में बैठे हैं, बाहर क्या क्या अनर्थ हो रहा है और कहीं कहीं लूट मार मच सकती है, कहीं नक्सलवाद फैल सकता है, कहीं आ, मतलब अभी कई सारी चीज़ें निकल के सामने आएंगी।
कोरोना के जो साइड इफेक्ट हैं ये तो हमें बाद में शायद पता चलेंगे धीरे धीरे सोसाइटी के।
हाँ हाँ, सोसाइटी के सोसाइटी में जो साइड इफेक्ट्स हैं, इकोनॉमी में जो साइड इफेक्ट्स हैं, पॉलिटिकल साइड इफेक्ट्स हैं, सब तरह के कल्चरल साइड इफेक्ट्स हैं, सोशल, हम एक दूसरे घर नहीं जा रहे, एक दूसरे घर नहीं बुला रहे, डर बैठ गया जी।
जी। बिल्कुल। लोगों में जो लोगों में जो डर, एक डर बैठ जाएगा, आना जाना मिलना जुलना, जो एक हम सोशल इतना कहलाता है इंडियन, वो चीज मुझे नहीं लगता बहुत समय लगेगा हम लोगों को सहज होने में उसके लिए।
हाँ, बिल्कुल खत्म हो गए, बिल्कुल। पृथ्वी इतनी शांत शायद कभी नहीं रही होगी अपने इतिहास में जितनी शांत इस वक्त है।
जी।
लोग घरों में बैठे हैं, गतिहीन और बिल्कुल कोई मतलब कोई सपना भी नहीं, कोई ललक भी नहीं, कोई चाह भी नहीं, कोई कोशिश भी नहीं, ऐसे ही बैठे रहना है जब तक कि कोरोना पर विजय का ऐलान नहीं हो जाए। तो विजय का ऐलान होने में मुझे तो काफ़ी समय लगता है। बहुत सारे लोग ये कहने लग गए हैं दुनिया में कि हमें शायद कोरोना के साथ ही जीना पड़े अगर वैक्सीन निकल कर नहीं आए तो। और कोरोना के साथ जीते हुए पाँच परसेंट लोगों के मरने की संभावना या आशंका जो भी कहा जाए उसे, उसके साथ जीते रहना चाहिए, लेकिन इकोनॉमी के पहिए को अब बंद नहीं रखना चाहिए।
जी।
ऐसा सोच भी ट्रंप विचारधारा के लोग बहुत सारे दुनिया में ऐसे हैं जो सोचने लगे कि ये मौत भी बड़ी मौत होगी अगर हम इकोनॉमी के पहिए नहीं चला पाए तो।
अनिल जी, ये बात तो हम आपस में इस समय देखें भी तो जो डर पंद्रह दिन पहले या एक महीने पहले था, वो डर कहीं ना कहीं अब धीरे-धीरे लोगों में अब कम हो रहा है और वाकई में लोग सहज हो रहे हैं। ऐसे नहीं तो ऐसे मरेंगे, काम धंधे तो करने ही पड़ेंगे।
देखिए, शोक की, उन्माद की, डर की इनकी उम्र लंबी नहीं होती। शरीर धीरे धीरे, मनोविज्ञान धीरे धीरे, मस्तिष्क धीरे धीरे, मन धीरे धीरे इनका आदी हो जाता है। और एक शेर है, दर्द का हद से गुजर जाना है दवा होना, तो दर्द भी हद से गुजर गया है, तो इसलिए एक्वेंटेंस हो जाती है लोगों की, लोग आदी हो जाते हैं इन चीज़ों के।
जी।
इतने मर रहे हैं तो संख्या की तरह सुनते हैं लोग खबरें। अब अब वो इतने मर गए, इतने मर गए, दो लाख मर गए तो असर नहीं हो रहा, बीस हज़ार मरे तब जो असर हुआ वो दो लाख के मरने के असर नहीं हो रहा।
जी।
तो वो क्या है कि दिमाग एकस्टम हो जाता है इस बात का कि ये तो खबर आएगी आएगी।
जी।
देखो कितने मरे आज, देखो कितने संक्रमित हुए, Jaipur में कितने हुए, प्रदेश में कितने हुए, देश में कितने, अमेरिका में कितने, अरे यार।
जैसे लोग क्रिकेट के मैच का देखते थे ना, आजकल इस समय यही हो रहा है कितने पॉजिटिव आए, कहाँ आए, कैसे आए इस समय।
हाँ मतलब एक तो ये ये दिमाग भी इससे एक तरह से इसके प्रभाव से शून्य हो जाता है और उसको लगता है कि अब ये तो होना ही है, हो ही रहा है, चलो आज कितना, बस, और सुन के गुजर गया। एक समय था आपको जाना खालिस्तान का जब आंदोलन चल रहा था, लोग रोज मारे जाते थे, बसों से उतार के मार देते थे लोग, बस ये इस तरह गिनते थे आज कितना आंकड़ा, आज कितना स्कोर, सात मारे, सत्रह मारे, सत्ताईस मारे, लोग सुनते निकाल देते।
जी। बिल्कुल। बहुत बहुत हाँ। आंकड़ा। जी।
तो ये दर्द का हद से गुजर जाना है, दवा होना, ये हद से गुजर गया। अब ये एक तरह से दवा का काम करेगा।
जी।
इकोनॉमी को चलना ही पड़ेगा। दुनिया वहाँ पहुँच गई है, मुल्क हमारा वहाँ पहुँच गया है, हमारा समाज वहाँ पहुँच गया है, जहाँ कोई भी घर बैठे नहीं रह सकता लंबे समय तक। हमने काफ़ी संयम, धैर्य, आत्म अनुशासन का परिचय दिया है।
जी।
Ashok Gaholt ने खासतौर पे सबसे पहले लॉकडाउन किया Rajasthan में, उसके बाद देश में लॉकडाउन हुआ। दोनों नेताओं को, Ashok Gaholt को भी मान दिया जनता ने, पीएम modi को भी जनता ने, पूरे देश की जनता ने मान दिया, बात मानी। और इक्का दुक्का लोगों को छोड़ करके कुछ लोग जो समझते नहीं थे, पढ़े लिखे नहीं थे, जिनमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण नहीं था या जिनमें वो एहतियात का सोच नहीं था, उनके अलावा बाकी सब लोगों ने अपने आप को लॉकडाउन में रखा और एक सिक्योरिटी के सेंस के साथ रखा। समाज सेवा भी की, खाना भी पहुंचाया घर घर गरीबों के पास, राशन भी पहुंचाया, पुलिस ने भी काम किया। अब देख रहे हैं पुलिस वाले संक्रमित हो रहे हैं, डॉक्टर संक्रमित हो रहे हैं।
पुलिस की छवि बहुत बदल गई है।
जी हाँ, लेकिन संक्रमित वो भी हो रहे हैं। बॉम्बे में तीन लोग मर गए पुलिसकर्मी, और ये भी कहा जा रहा है कि साठ साल से उम्र के लोगों को जल्दी होता है, तो पचपन साल से ज़्यादा के पुलिस वालों को भी फील्ड में ड्यूटी देना बंद कर दिया गया है, क्योंकि उनका शरीर शायद उतना सक्षम नहीं रहे रोग से लड़ने में।
हाँ। बिल्कुल। जी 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 जी। जी।
तो तमाम दुनिया इस बड़े हादसे से गुजर रही है। हम आज ये कहने की स्थिति में गुजर चुकी है, पर we hope, ईश्वर से हमारी प्रार्थना है, जो भी सर्वशक्तिमान है, दुनिया जिसने भी बनाई है, उससे हाथ जोड़कर हम सब ये प्रार्थना करें, हमारी बहुत परीक्षा ले ली, हमारे गुरूर को तोड़ दिया, हमारी सोच को, हमारे जो जो हमारी गति थी प्रकृति के विपरीत जाने की, उसको आपने खत्म कर दिया। हम जान गए हैं हमारी क्या हैसियत है, हमारा सही रास्ता क्या है, प्रकृति को जो मान देना है, सम्मान देना है, ईश्वर ने जो बनाई है सृष्टि, उसके साथ खिलवाड़ नहीं करना है।
जी जी।
और हम सब जो अपनी अपनी हैसियत को लेकर गुमान में होते थे, मैं ये, मैं वो, मेरे पास ये, मेरे पास वो, सारे गुमान टूट गए हैं।
जी।
सब दुनिया एक जैसी हो गई है और शायद इस कोरोना वायरस के बाद एक नया सामाजिक दृष्टिकोण, नई वैल्यू सिस्टम जन्म ले और नई सोच के साथ नई जनरेशन भी और पुरानी जनरेशन भी दुनिया को एक नए नज़रिए से देखे, एक नए दृष्टिकोण के साथ हम लोग फिर जुट जाएं सृष्टि में सृजन करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए।
जी। जी। जी।
यही मैं उम्मीद करता हूँ।
चलिए इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।